नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। कई बार महिलाओं का कंसर्न होता है कि ऐसे कौन-कौन से फूड होते हैं जिनको हमें अवॉइड करना है ड्यूरिंग जब आप कंसीव करने के लिए ट्राई कर रहे हैं। ओवुलेशन से लेकर इम्प्लांटेशन तक ऐसे टॉप फाइव फूड होते हैं जो आपको कंज्यूम नहीं करना चाहिए। अगर आप इन चीज़ों का सेवन करते हैं तो आपके इम्प्लांटेशन फेल होने के बहुत हाईली चांसेस होते हैं। कई बार गर्भ में पल रहे बच्चे को भी नुकसान पहुंचता है और कई बार इससे प्रेगनेंसी टर्मिनेट भी हो जाती है। तो बेहद इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना फ्रेंड्स, और जो भी नए व्यूवर्स हैं जरूर चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ऑन कर दें ताकि आप ऐसे ही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन प्रतिदिन प्राप्त कर पाएँ। देखिए फ्रेंड्स, जब आप प्रेगनेंसी प्लान करते हैं तब आपके लिए ओवुलेशन से लेकर इम्प्लांटेशन तक का समय बेहद ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होता है, महत्वपूर्ण समय है और ये बहुत जटिल भी होता है। इसी दौरान बच्चे की संरचनाएं स्टार्ट होती है, बच्चे का हार्ट डेवलप होना स्टार्ट होता है जब आपको ओवुलेशन में एक और स्पर्म का मिलान हो जाता है। तब इस दौरान सबसे पहले आपको ध्यान ये रखना है कि कुछ चीज़ों का सेवन जो मैं बताने वाली हूँ अवॉइड ही करना है आपको, क्योंकि अगर आपको प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं और ट्राई करते हुए टाइम हो गया है तो आपके लिए एक चूक भी बहुत ही ज़्यादा आपको नुकसान दे सकती है और हो सकता है कि इस बार भी आपको गर्भधारण ना हो, एक छोटी सी आपके मिस्टेक की वजह से। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना है कि जब आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, ओवुलेशन टाइम स्टार्ट हो गया है, उसी दौरान से आपको कच्चे पपीते का सेवन नहीं करना है। काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं इंडिया में हाईली कंज्यूम करते हैं कुछ ऐसी वेजिटेबल्स, कुछ ऐसे फ्रूट्स होते हैं जो आपके गर्भधारण की प्रक्रिया को बाधित करते हैं। इनमें से पपीता भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण और इम्पॉर्टेंट वेजिटेबल्स है, फ्रूट है। तो इसके लिए आपको क्या करना है फ्रेंड्स, कच्चे पपीते का सेवन या तो आप सैलड के तौर पे या सब्जी के तौर पे करते हैं तो इसको अवॉइड करना है आपको। क्यों? क्योंकि इसमें लेटस नाम का एंजाइम होता है। लेटस नाम का जो एंजाइम है ये आपके यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ाता है। यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन के बढ़ने की वजह से कई बार ऐसा होता है कि जो भ्रूण विकास कर रहा है गर्भ के अंदर उसे भी नुकसान पहुंचता है। कई बार इम्प्लांटेशन अर्लियर फेल भी हो जाते हैं और कई बार ऐसा होता है फ्रेंड्स कि आपको गर्भधारण होता ही नहीं है। तो ये सारी जो कॉम्प्लिकेशन है वो इससे डेवलप होती है और ये रिसर्चेज में, इंटरनेशनल रिसर्चेज में साबित भी हो चुके हैं। सो फ्रेंड्स, आपको कच्चे पपीते को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, किसी भी तरीके से नहीं यूज़ करना है। इसी के अलावा फ्रेंड्स, आपको ये भी ध्यान में रखना है कि कच्चे पपीते को आपको किसी भी प्रकार से सैलड में या फिर किसी भी प्रकार से आपको किसी भी चीज़ में थोड़ी बहुत मात्रा में भी नहीं करना है, अवॉइड करना है। तो फिर बहुत सारी महिलाओं को क्या होता है, ये कंसर्न होता है कि हम पपीता खाएं ही ना। सो फ्रेंड्स, आप पके हुए पपीते को खा सकते हैं। पके हुए पपीते से मेरा मतलब ये है कि जिसकी जो ऊपर की लेयर है वो भी येलो हो और अंदर का पार्ट भी बिल्कुल येलो हो, ऐसे पपीते का सेवन आप कम मात्रा में कर सकती हैं, इससे आपको कोई हानि नहीं पहुंचेगी। और फ्रेंड्स, आपको मैं एक और भी बात बता दूं, जिनकी पीरियड अनियमित होती है, इनरेगुलर होती है, उनके पीरियड को लाने में भी पपीते का सेवन करने की हिदायत दी जाती है, हरे पपीते की। इसी के अलावा जो महिलाओं को कॉन्ट्रैक्शन पेन स्टार्ट नहीं होता है ड्यूरिंग डिलीवरी के टाइम पे, तो उनको भी कच्चा पपीता खाने के लिए हिदायत दी जाती है। सो इसी वजह से अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो इस छोटी सी बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसी के अलावा नमक जो हाईली कंज्यूम किया जाता है इंडिया में, हर डिशेज में यानी सब्जियों में नमक हम डेली खाते हैं, तो नमक की मात्रा वैसे भी डॉक्टर के रिकमेंडेशन से कम ही करना चाहिए। क्यों? क्योंकि नमक जो है वो आपके ब्लड प्रेशर लेवल को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से आपको हार्ट की बीमारी का होने का भी बहुत ज़्यादा चांस रहता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा तो अगेन आपको गर्भधारण करने में भी दिक्कत आएगी। सो फ्रेंड्स, अगर आप नमक खाते हैं या फिर सैलड में या फिर बहुत सारे लोगों को अलग से ही नमक लेने की आदत होती है, तो इन सारी चीज़ों पे भी कंट्रोल करना बेहद इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो चाइनीज़ फूड्स पाए जाते हैं, खाते हैं आप, तो इनमें सोडियम ग्लूटामेट की बहुत अधिक मात्रा होती है, साथ ही साथ इसमें नमक का बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें जो हैं भ्रूण के विकास में बहुत अधिक बाधा उत्पन्न करती हैं और अगर अर्लियर स्टेज में आपका इम्प्लांटेशन हो रहा है तो उस समय आप समझ सकते हैं कि जब भ्रूण का डेवलपमेंट स्टार्ट ही हुआ है और इस समय आप चाइनीज़ फूड्स का सेवन करती हैं तो इससे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए जंक फूड या फिर आप चाइनीज़ फूड, इन सब चीज़ों का सेवन बिल्कुल ही ना करें, क्योंकि इन सब चीज़ों में सोया सॉस भी मिलाया जाता है जो अगेन एक केमिकल कंपाउंड से बना हुआ होता है और इसमें नमक अगेन बहुत ज़्यादा होता है, तो ये भी आपको कंज्यूम बिल्कुल ही नहीं। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको अंडे का सेवन नहीं करना है। जो कच्चे अंडे होते हैं, प्रॉपर पके हुए नहीं होते हैं या फिर उबले हुए नहीं होते हैं, ऐसे अंडे का सेवन बिल्कुल ही ना करें, क्योंकि अंडे में कुछ बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन फैला सकते हैं गर्भावस्था के दौरान। इसी के अलावा फ्रेंड्स, ये जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो कई बार दस्त का कारण लगता है, कई बार बुखार भी हो जाता है और कई बार इससे कई सारे कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाते हैं जो अगेन आपके लिए बिल्कुल ही उचित नहीं है। अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो इनसे आपको दिक्कत आ सकती है गर्भधारण में, तो इस चीज़ का भी सेवन आप बिल्कुल ही वर्जित करिए, नहीं करिए। इसके अलावा एलोवेरा का आजकल काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। एलोवेरा बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट होता है फ्रेंड्स, लेकिन इसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो गर्भ में पल रहे बेबी के लिए अच्छे नहीं होते हैं। इसलिए अगर आप एलोवेरा का सेवन करते भी हैं तो आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट से परामर्श कर लीजिए एलोवेरा जूस वगैरह आप लेती हैं तो इसके लिए एक बार कंसल्ट करने के बाद ही ले तो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। हाँ, आप अपने स्किन पे एलोवेरा लगा सकती हैं, जेल अप्लाई कर सकती हैं, फेस वॉश यूज़ कर सकती हैं, लेकिन इसको इंटरनिक इंटरनली कंजप्शन के लिए बिल्कुल ही अवॉइड करना है आपको। इन जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं टोटल फाइव, इन पॉइंट्स का बेहद इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। हाईली कंजप्शन में ये सारी चीज़ें डेली बेस पे आप लेते ही हो तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करें ड्यूरिंग ओवुलेशन और इम्प्लांटेशन। और आगे की जो भी आपकी प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद डाइट होती है वो आपकी गायनाकोलॉजिस्ट आपको सजेस्ट कर ही देंगी। तो आई रियली होप ये वीडियो आपके लिए बेहद इंफॉर्मेटिव थी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स। अगर आपकी कोई पर्सनल क्वेरी सुझाव है तो मुझे Instagram पे ज़रूर मैसेज कर सकते हैं आप। Poojagharsansar Instagram की आईडी है। सो इसी होप के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलूंगी मैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक रखिएगा गाइज अपना पूरा ध्यान। टेक केयर, नमस्कार।